तो ये अपना पोटेंशियल डिवाइडर हो गया, इस पर लिख देते हैं पोटेंशियल डिवाइडर। इससे पोटेंशियल को हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पोटेंशियल डिवाइडर। उसके बाद यहाँ पर वोल्टेज देने के लिए हम बैटरी यूज़ करते हैं, बैटरी कनेक्ट कर देंगे यहाँ पर। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव, तो बड़ी बैटरी इसलिए उसको ऐसे बना देते हैं, इसका पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। साथ ही में बैटरी के साथ एक की कनेक्ट कर देते हैं। की का काम होगा जैसे अपने को सर्किट ऑफ करना होगा, ये स्विच है एक तरीके से, तो स्विच है, जब भी अपने को सर्किट बंद करना होगा तो स्विच को बंद कर देंगे, ऑफ कर देंगे। तो ये है की। तो ये है अपना डायग्राम। इस डायग्राम को अच्छे से आप लोगों को समझ लेना है। ये की है, ये बैटरी है, क्लियर है, ये पोटेंशियल डिवाइडर है, ये वोल्टमीटर है जो वोल्टेज को मेजर करेगा। अच्छा, अब ध्यान से देखो, सपोज that इस की को जैसे ही हम ऑन करेंगे तो इस बैटरी से यहाँ से करंट जाने की कोशिश करेगी, ऐसे करंट ऐसे जाएगी, क्लियर है कि नहीं, और ऐसे घूम के फिर वो वापस बैटरी में एंटर कर जाएगी। अच्छा, यहाँ पर एक चीज ध्यान से देखना कि इस सिचुएशन में ये पॉजिटिव है तो देखो ये भी पॉजिटिव होगा, अगर ये इससे कनेक्ट रहेगा तो ये जो एनोड है इस पर भी पॉजिटिव वोल्टता रहेगी, सॉरी पॉजिटिव वोल्टेज रहेगी। उसके बाद अगर हमने इसको उल्टा कर दिया, देखो इसको हम रिवर्सिंग की का काम यही है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। अभी ये ऐसे है, थोड़ी देर बाद हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, लाइक this. तो अब क्या होगा, देखो ये पॉजिटिव है तो इस केस में ये तो पॉजिटिव हो जाएगा और ये जो नेगेटिव है इधर एनोड, इसको नेगेटिव वोल्टेज मिल जाएगी। तो बस रिवर्सिंग की का काम यही होता है, वोल्टेज की जो पोलरिटी है पॉजिटिव और नेगेटिव उसको चेंज करना है इसका काम, ठीक है। तो ये समझ गए होगा आप लोग कैसे काम करता है रिवर्सिंग की जो होती है। तो अभी इसको ऐसे ही बना लो, तो इसको यहाँ से चेंज कर सकते हैं, इसको इसके साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये फंक्शन था रिवर्सिंग की का। चलो भाई बहुत अच्छा, ये हमने समझ लिया है सर रिवर्सिंग की ये होता है। अब काम कैसे करता है देखो, इधर देखो, अब ध्यान से अगर तुम लोग देखो तो यहाँ से अगर मान लो चार्ज फ्लो कर रहा है, करंट फ्लो हो रही है, तो यहाँ पर सर्किट ब्रेक हो रहा है, तो इस केस में हम जैसे ही की को ऑन करेंगे तो यहाँ पे कोई करंट फ्लो नहीं होगी। लेकिन हम क्या करते हैं, जैसे ही इसके ऊपर अल्ट्रावायलेट रेज इंसिडेंट करते हैं, यूवी रेज, तो अल्ट्रावायलेट रेज जैसे ही हम इंसिडेंट करेंगे कैथोड पर तो होगा क्या, इस कैथोड में से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, photo electric effect हमने पढ़ा है, उस इलेक्ट्रॉन निकलने से इन इलेक्ट्रॉनों के पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होती है, मतलब इनमें कुछ एनर्जी होगी, उस एनर्जी के कारण ये इलेक्ट्रॉन इधर दौड़ते हैं, क्लियर है। और दौड़ते हैं तो फिर सर्किट ही अपना कंप्लीट हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन ऐसे दौड़ेंगे, क्लियर है, इस टाइप से सर्किट में। तो इलेक्ट्रॉन अगर ऐसे दौड़ रहे हैं तो जो करंट बनेगी वो इसके अपोजिट डायरेक्शन में बन जाएगी, क्लियर है। अब हम पढ़ेंगे, ये तो था इसका जो सेटअप है, जो एक्सपेरिमेंट हम करेंगे तो उसमें किस प्रकार से हम डिवाइस या एपरेटस को कनेक्ट करेंगे, तो ये सब ऐसे है। इसको दोबारा से देख लो। एक वैक्यूम ट्यूब होगी, उस वैक्यूम ट्यूब के अंदर दो इलेक्ट्रोड होते हैं, कैथोड और एनोड। उसके बाद इस कैथोड और एनोड को एक्सटर्नल सर्किट में कनेक्ट करने के लिए, उसमें करंट मेजर करने के लिए हम एक micro ammeter use करते हैं, वोल्टेज मेजर करने के लिए वोल्टमीटर लगाते हैं, और एनोड और कैथोड की जो पोलैरिटी है पॉजिटिव और नेगेटिव, उसको चेंज करने के लिए हम यहाँ पर एक रिवर्सिंग की काम में लेते हैं। और पोटेंशियल की जो वैल्यू है या वोल्टेज की जो वैल्यू है उसको इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए हम पोटेंशियल डिवाइडर काम में लेते हैं। तो इस सबके फंक्शन हमें समझ में आ गया कौन क्या करेगा। अब जैसे इस पे अल्ट्रावायलेट रेज आएगी तो हम देखते हैं इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, क्लियर है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस बैटरी की वोल्टेज जब हम चेंज करेंगे तो इसमें जो करंट बनेगी, जिस करंट को हम बोलेंगे फोटो इलेक्ट्रिक करंट, उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो सबसे पहला टॉपिक अपना इसमें यही डिस्कस करेंगे, effect of voltage on photo electric current. इस सर्किट में जो भी करंट फ्लो होगी that is called photo electric current, because that is because of photo electrons. Effect of voltage on photo electric current. तो इनिशियल में हम क्या करते हैं, देखो ये पॉजिटिव है, ये ऐसे कनेक्ट हुआ है, तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंग ये जो एनोड है इस पे इसकी जो पोलैरिटी है वो पॉजिटिव रहेगी, और ये कैथोड जो है इसकी जो पोलैरिटी है ये नेगेटिव रहेगी। तो जैसे ही इस पर अल्ट्रावायलेट रेज आएंगी तो ये जो इलेक्ट्रॉन है इस कैथोड से एमिट होंगे और उनको सामने पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, तो ये इलेक्ट्रॉन इधर दौड़ेंगे और जैसे ही इलेक्ट्रॉन दौड़ेंगे सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, तो करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। अब हम जैसे जैसे इस वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर जो पोलैरिटी है वो बढ़ती जाती है, तो इलेक्ट्रॉन तेजी से गति करने लगते हैं। तो हम देखते हैं जैसे जैसे हम वोल्टेज को बढ़ाते हैं तो वैसे वैसे यहाँ पर करंट की वैल्यू बढ़ती है, जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है।
उसके बाद जैसे ही हम इसकी वोल्टेज जीरो कर देंगे तो जीरो वोल्टेज होने का मतलब यहाँ पर आप कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं है, तो उस केस में भी हम ये देखते हैं कि इसमें करंट फ्लो हो रही है, इसमें करंट फ्लो हो रही है। इसका मतलब ये है कि इन फोटो इलेक्ट्रॉनों में इतनी एनर्जी है कि ये यहाँ से और यहाँ तक अपने आप पहुँच सकते हैं बिना कोई पोलैरिटी के। क्लियर है? तो जब भी वोल्टेज जीरो रहेगा उस केस में भी इसमें करंट फ्लो होता है। इसका मीनिंग ये है कि जैसे ही अल्ट्रावायलेट रेज इस कैथोड पे आती है उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं उनके पास अपनी खुद की काइनेटिक एनर्जी होती है। उस काइनेटिक एनर्जी की वजह से वो एनोड तक पहुंचते हैं, जिससे सर्किट कंप्लीट हो जाता है और सर्किट के कंप्लीट होने से इसमें करंट बनी रहती है। तो ध्यान रहे, जब वोल्टेज जीरो है उस केस में भी अपनी करंट फ्लो होगी। क्लियर है? जैसे जैसे हम वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे करंट की वैल्यू बढ़ती जाएगी, because यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज ज्यादा आ जाएगा तो अट्रैक्शन ज्यादा होगा। क्लियर है? तो ग्राफ जो हम बनाते हैं वोल्टेज और करंट में कुछ इस टाइप का आता है। देखो ये एक्स एक्सिस है, यहाँ पर हम वोल्टेज ले लेते हैं और वाई एक्सिस पे हम ले लेते हैं photo electric current, that is I। तो हम देखते हैं जब वोल्टेज जीरो है उस केस में भी कुछ ना कुछ करंट होता है। मान लो इतना करंट है, जब वोल्टेज जीरो है तो इतना करंट है। फिर हमने वोल्टेज को बढ़ाया, वोल्टेज मतलब ये पॉजिटिव चार्ज इधर बढ़ता जाएगा तो करंट की वैल्यू भी इंक्रीज होती जाती है, ऐसे इंक्रीज होती जाती है। फिर हम देखते हैं एक ऐसी सिचुएशन आती है जब हम वोल्टेज तो बढ़ा रहे हैं, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जो है वो तो बढ़ रहा है बट करंट नहीं बढ़ रहा है। करंट नहीं बढ़ रहा है, इसका मतलब ये है कि जितने भी जो इलेक्ट्रॉन हैं, ये जो फोटो इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ तक पहुंच चुके हैं, अब और कोई ज़्यादा चार्ज कैरियर यहाँ पर है नहीं, तो चार्ज कैरियर नहीं है तो अब करंट भी और ज़्यादा इंक्रीज नहीं होगी। तो कुछ टाइम बाद क्या होगा, जैसे जैसे हम इनिशियल में तो वोल्टेज बढ़ा रहे हैं तो करंट भी बढ़ता जा रहा है, फिर बाद में क्या होगा, एक सिचुएशन ऐसी आएगी हम वोल्टेज बढ़ाते जा रहे हैं बट करंट की वैल्यू नहीं बढ़ रही। देखो यहाँ पे जो करंट है ये कांस्टेंट हो गई है, तो इस करंट को हम बोलते हैं saturated current, saturated current. Clear है कि नहीं? Because इस केस में जो सारे इलेक्ट्रॉन हैं वो एनोड तक पहुंच चुके हैं, जितने भी यहाँ पर एमिट हो रहे थे, तो इससे ज़्यादा अब और कोई एमिट नहीं हो रहा है, तो और कोई चार्ज कैरियर जब एमिट नहीं हो रहा है तो और करंट भी नहीं बनेगी उससे ज़्यादा। क्लियर है? तो ये था। दोबारा से देखिए, जब वोल्टेज जीरो है तो कुछ ना कुछ करंट होती है, फिर हम वोल्टेज बढ़ाते जाते हैं तो करंट बढ़ती जाती है। एक केस ऐसा आता है जब वोल्टेज तो हम बढ़ा रहे हैं बट करंट बढ़ना बंद हो जाती है, तो उस करंट को हम कहते हैं सैचुरेटेड करंट, जिसकी जो करंट की मैक्सिमम वैल्यू है जिसके बाद करंट नहीं बढ़ रही है, that is saturated current. Clear है? अब हमने देख लिया भाई वोल्टेज बढ़ाने से करंट नहीं बढ़ रहा, तो हम क्या करते हैं, वोल्टेज को कम करते हैं। तो वोल्टेज को कम करते हैं तो ये फिर वापस से ग्राफ ऐसे आता है।
और जब वोल्टेज जीरो कर देते हैं तो भी करंट कुछ ना कुछ बनी रहती है। तो इसका मतलब हमें समझ में आ गया कि इलेक्ट्रॉन के पास खुद की अपनी काइनेटिक एनर्जी होती है। अब हम क्या करते हैं कि इनकी पोलरिटी को चेंज करते हैं। इस रिवर्सिंग की को चेंज करके हम इस एनोड को तो नेगेटिव पोलरिटी देते हैं और इस कैथोड को पॉजिटिव चेंज कर देंगे ऐसे, इसको इधर कनेक्ट कर देंगे और इसको इधर कनेक्ट कर देंगे। तो देखो ये पॉजिटिव तो इस पे चला जाएगा और जो नेगेटिव है ये एनोड पर आ जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, इसकी जो पोलरिटी है एनोड और कैथोड की वो हमने चेंज कर दी है। एनोड को नेगेटिव पोलरिटी दे दी है हमने और कैथोड को पॉजिटिव दे दिया है। अब होगा क्या, इधर देखो, जैसे जैसे हम इसकी वोल्टेज बढ़ाते हैं, नेगेटिव वोल्टेज बढ़ाते हैं, तो हम देखते हैं जो करंट है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है। करंट अब डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है और एक पर्टिकुलर वोल्टेज पर जाकर के जो करंट है वो अपनी जीरो हो गई। देखो यहाँ पे जो करंट है ये जीरो हो गई। तो जिस वोल्टेज पर करंट जीरो हो जाती है उसको हम कहते हैं स्टॉपिंग वोल्टेज। दोबारा से देखें, ये जो वोल्टेज है जहाँ पे करंट जीरो हो चुकी है इसको हम बोलते हैं स्टॉपिंग वोल्टेज या फिर कट ऑफ वोल्टेज भी कह सकते हैं हम इसको, कट ऑफ वोल्टेज। तो ध्यान रहे, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, what is stopping voltage या कट ऑफ वोल्टेज। तो आंसर है वो नेगेटिव वोल्टेज जिसके ऊपर फोटो इलेक्ट्रिक करंट है वो जीरो जाती है, that is called stopping voltage या कट ऑफ वोल्टेज। अच्छा, करंट सर डिक्रीज क्यों हुआ, तो समझते हैं। इधर देखो, जैसे यहां पर नेगेटिव चार्ज आया, मान लो थोड़ा सा नेगेटिव चार्ज आया, वोल्टेज कम रखी हमने, तो ये इलेक्ट्रॉन इधर जाना चाहते हैं बट उसको सामने नेगेटिव चार्ज दिख रहा है। तो हमें पता है इलेक्ट्रॉन पे भी नेगेटिव चार्ज होता है और ये भी नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव नेगेटिव चार्ज में रिपल्शन होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन अब इधर नहीं आना चाहेगा, बट इनके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होती है, उसकी वजह से कुछ इलेक्ट्रॉन तो पहुंच जाते हैं यहाँ पर। जैसे हमने नेगेटिव चार्ज और बढ़ाया तो अब रिपल्सन ज़्यादा बढ़ गया, तो इलेक्ट्रॉन अब आना कम कर देंगे। तो जैसे जैसे हम यहाँ पर वोल्टेज बढ़ाते जाते हैं नेगेटिव वोल्टेज, वैसे वैसे रिपल्सन बढ़ता जाता है और रिपल्सन बढ़ने से क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन है अब इधर आना धीरे धीरे कम हो जाते हैं। और एक केस ऐसे आता है, एक वोल्टेज ऐसी आती है जब कोई भी इलेक्ट्रॉन एनोड तक नहीं पहुंचता है। क्लियर है कि नहीं? तो उस केस में जो अपनी करंट है वो जीरो हो जाएगी और इस वोल्टेज को हम बोलेंगे, इस नेगेटिव वोल्टेज को हम बोलेंगे स्टॉपिंग वोल्टेज या फिर कट ऑफ वोल्टेज। क्या कुछ कुछ कहानी समझ में आई अपने को? तो ये ग्राफ photo electric effect में सबसे इंपॉर्टेंट है। ये वोल्टेज का जो इफेक्ट है वो अपने को समझाता है ये। तो अच्छा, उसके बाद क्या होगा, देखो ये जो इलेक्ट्रॉन है इनमें जितनी भी ताकत थी तो ये इसका नेगेटिव चार्ज आने के कारण भी दौड़ने की कोशिश कर रहे थे, बट एक ऐसी वोल्टेज आ जाती है जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ तक नहीं पहुंच पाते हैं तो करंट जीरो हो गई थी। तो ये जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है ये अपने को ये बताएगा कि इन इलेक्ट्रॉनों में, फोटो इलेक्ट्रॉनों में कितनी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है। तो इलेक्ट्रॉनों की जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है उसका मेजरमेंट हम करते हैं स्टॉपिंग वोल्टेज से, क्योंकि यही वोल्टेज है जो लास्ट में इन इलेक्ट्रॉनों को यहाँ तक पहुंचने से मना करेगी। क्लियर है कि नहीं? वो जितनी भी ताकत होगी इन सब की वो अपनी ताकत लगा देंगे, जितनी भी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो यहाँ तक पहुंचने में लगा देंगे, बट पहुंच नहीं पाएंगे। तो ये है स्टॉपिंग जो वोल्टेज है या कट ऑफ वोल्टेज है, ये मेजरमेंट होता है maximum kinetic energy of photo electron. Clear है? तो यहाँ पर हम एक फॉर्मूला ड्राइव कर सकते हैं। देखो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम ये हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ mv²। तो मैक्सिमम एनर्जी तभी होगी जब वेलोसिटी मैक्सिमम होती है, इक्वल्स टू, एक आपने फॉर्मूला ये भी पढ़ा था, देखो जब पोटेंशियल पढ़ा था उस केस में आपने पढ़ा था V equals होता है W upon Q note. तो यहाँ से W को आप लिख सकते हो Q note into V। तो W energy है, ये वर्क है, तो एनर्जी को यहाँ पर हम काइनेटिक एनर्जी यूज कर रहे हैं maximum, that will be equals to charge. Charge यहाँ पे देखो इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे हम E लिखेंगे इनटू V। V क्या है? स्टॉपिंग वोल्टेज, जिसको हम V note से लिखते हैं। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा देखो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम का E into V naught, where E is the charge of electron and V naught is the stopping potential. तो this formula is very important, काम में आता है, इस पर क्वेश्चन भी आ जाते हैं कई बार। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ये जो photo electric effect होता है इसमें इस लाइट की इंटेंसिटी का क्या इफेक्ट पड़ता है, फ्रीक्वेंसी का क्या इफेक्ट पड़ता है, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट उसमें।